इससे पहले वाले वीडियो में हमने देव प्रयाग के दर्शन किये थे, वहां से हम मौर्निंग सेवन अराउंड निकले, देव प्रयाग से चोपता की दूरी नबे किलो मीटर है और टाइम अराउंड तीन घंटे लगता है रोड से, क्योंकि यहां तक ट्रेन नहीं चलती है अभी हम देव प्रयाग से तीस किलो मीटर दूर है और ये नजारा उत्तरा खंड के गढ़वाल क्षेत्र के श्री नगर शहर के पास का है और यहां लोकप्रिय कमलेश्वर महादेव मंदिर स्थित है श्री नगर का एतिहासिक शहर अलकनन्दा नदी के प्राचीन तट पर बसा है और प्रकृती की उदारता से भरपूर है जो हर जगह से पर्यटकों को आकरशित करता है यह बद्रीनाथ, केदारनाथ और चार धाम यात्रा के दौरान ठहरने का एक महत्वपूर्ण स्थान है श्री नगर में सड़क के किनारे बहुत सारे ढाबे और सड़क के किनारे खाने के स्टॉल है जब आप बद्रीनाथ के रास्ते जाएंगे तो आप खुद ये जगह दिखाई देगी और अभी हम यहां से रुद्र प्रियाग होते हुए उखीमठ की तरफ जा रहे हैं और अभी लगभग 80 किलोमीटर का रास्ता बच रहा और यहां के सुन्दर द्रिश्य आपका मन मोह लेंगे टाएंगे झाल झाल कैफे पहुंच गए है और यहां से नीचे घाटी की तरफ हमारे रूम्स है अब यहां से फ्रेश होकर हम नजदीक ही स्तित सारी विलेज निकलेंगे जहां से हम अपनी देवरिया ट्रैकिंग शुरू करेंगे सारी एक उपजाव गाउं है धलानों के साथ साथ मैदानों का उपयोग विभिन्न फसलों की खेती के लिए अच्छी तरह से किया गया है जब तक हम सारी गाउं पहुँचे तब तक दोपहर के तीन बच चुके थे हालांकि इसकी केवल उत्तरा खंड में उम्मीद थी हम ठक चुके थे अगला दिन पहले से ही चोपता के लिए निर्धारित किया गया था ये 2.5 किलोमीटर की त्वरित यात्रा मानी जाती थी चोपता में एक बड़े ट्रेक के लिए वार्म अप जिसे आप एक से डेर घंटे में तै कर सकते हैं रास्ता पूरी तरह से पत्थरों से भरा हुआ है और हलकी खाड़ी है इसके अलावा ये ट्रेक उत्तरा खंड के अन्य ट्रेकों की तुलना में थका देने वाला नहीं है जो शौकिया ट्रेकर्स और बच्चों के लिए बिलकुल उप्युक्त है अंकार रतनेश्वर महादेव मंदिर इसक्षेत्र के सबसे पुराने और सबसे प्रतिष्ठित मंदिरों में से एक है जो प्राचीन काल का है जब इसक्षेत्र पर कुमाउं सामराज्य का शासन था यह मंदिर रतनेश्वर महादेव के रूप में भगवान शिव को समर्पित है जिन्हें सांपों का राजा और नागों या नाग देवताओं का रक्षक माना जाता है यह मंदिर वास्तुकला में केदारनाथ और तुंगनाथ के समान है और इसका मुख तुंगनाथ मंदिर की ओर है एक खास बात यह है कि जब शिव लिंग पर पानी डाला जाता है तो वह नीचे टपकता है और सर्प के आकार में AUM बनाता है पुजारी जी ने शिव लिंग का फोटो लेने के लिए मना किया था तो हमने नहीं लिया शानदार जंगल पेड और चहचाहाते पक्षी पेडों से छन कराती सूरज की रोशनी प्रकृती के ऐसे ही आशीरवाद है शुद्ध और प्रचुररवा वो सामने की तरफ सबसे हाइट पर बर्फ से धकी छोटी जो है वो तुंगनाथ चंदरशिला की है जहां हम कल जाए यहां 200 रुपे की टिकट है अगर स्टूडेंट कार्ड है तो सौ की यही टिकट तुंगनाथ ट्रैक के टाइम भी दिखानी पडिद्धेगी जैसे जैसे घुमावदार ज्यादातर छायादार सडकें जील के चारों और प्रित्वी के टीलों में समाप्त होती है आप अपनी गोद में बर्फ से ढकी चौकंबा छोटी के प्रतिविम्प को धारण करते हुए इस जील की शांती की सुन्दरता से लगभग मंत्र मुग्ध हो जाते हैं देवरियाताल जील के आसपास कैंपिंग करना अपने आप में एक अनोखा अनुभव है देवरियाताल में आपको सिम के कमजोर सिगनल मिल सकते हैं इसलिए अपनी सभी महत्वपूर्ण कॉलें सारी में करें जील के अंदर और उसके आसपास कूडा कचरा पहलाना एक दंडनीय अपराध है और ट्रेकर्स को अतिरिक्त सावधानी बरतनी चाहिए कि वे जील को प्रदूशित न करें जील पहाडों को प्रतिबिम्बित करती थी और शानदार दिख रही थी यह सूर्यास्त का समय था और पहाड बेदाग सफेद से लाल, नारंगी और गुलाबी रंग में बदल गए ठंड बढ़ रही थी, अंधेरा होने को था और हमें वापस होटल पहुँचना था तो हम निकल गए, हमें खुले आसमान और तारों के बीच नीचे उतरने में एक घंटा लगा धन्यवाद, प्लीज लाइक और सब्सक्राइब